Hello guys, how are you? Welcome back to my channel enjoy the wind. आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, तो टाइम को वेस्ट न करते हुए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो आपके mobile से ही रिलेटेड है जो आप सब यूज करते हैं। mobile का यूज कॉल करने और कॉल सुनने के अलावा भी कई कामों के लिए होता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे फीचर्स ऑलरेडी आते हैं। अगर आप किसी का भी फ़ोन आते ही उसकी कॉल को रिकॉर्ड पर लगा देते हैं तो अब हो जाइए सावधान, क्योंकि अब ऐसा नहीं कर पाओगे आप। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो एंड्रॉयड mobile यूज करते हैं और किसी की कॉल आई नहीं कि बस रिकॉर्डिंग पर लगा देते हैं और मोस्टली फ़ोन कॉल को रिकॉर्ड कर लेते हैं, तो अब आप ये नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके लिए बहुत ही बुरी खबर है। खबर यह है कि 11 मई के बाद फ़ोन रिकॉर्डिंग करना मुश्किल हो जाएगा एंड्रॉयड mobile में। एप्पल यूजर्स के बारे में तो आप जानते ही होंगे, उनके पास तो पहले से ही बहुत लिमिटेड ऑफर्स होते हैं और उनके पास जितने भी ऑप्शन होते हैं वे ज़्यादातर पेड होते हैं। एंड्रॉयड mobile में तो काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस है, बट नए रूल्स रेगुलेशन आ रहे हैं, उनके हिसाब से कुछ चेंजेस हो रहे हैं और उन्हीं में से एक है कि 11 मई के बाद से जितनी भी थर्ड पार्टी ऐप है जो आपके फ़ोन कॉल्स रिकॉर्ड कर लेते हैं वे रिकॉर्ड्स होने बंद हो जाएंगे। एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स के लिए गूगल प्ले स्टोर पर सैकड़ों Call recording ऐप्स मौजूद है। हालांकि इसकी ठीक उलट एप्पल ने ऐप स्टोर पर सिर्फ कुछ Call recording ऐप्स को ही जगह दी है जो पेड है। जल्द ही एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स भी Call recording मुश्किल होने वाली है। अब गूगल Call recording ऐप्स पर शिकंजा कसने की तैयारी में है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एंड्रॉयड 10 के बाद गूगल ने डिफ़ॉल्ट रिकॉर्डिंग्स करना बंद कर दिया है, लेकिन कुछ दूसरी कंपनियां अपने एंड्रॉयड बेस्ड कस्टम ओएस में अब भी Call recording फीचर्स देती है। जानकारी मिल रही है कि इस नियम के बावजूद भी गूगल और शाओमी के स्मार्टफोन्स में कोई असर नहीं होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि ये नेटिव Call recording फंक्शन देते हैं। हालांकि आने वाले समय में इनके लिए भी कोई पॉलिसी इम्प्लीमेंट की जा सकती है। इसके बारे में गूगल ने अभी तक कुछ नहीं कहा है। गूगल की नई पॉलिसी प्ले स्टोर पर मौजूद third party call recording apps पर लागू होगी। एंड्रॉयड अथॉरिटी की रिपोर्ट के मुताबिक गूगल प्ले पॉलिसी अपडेट्स में ये बात साफ कही गई है कि अगर फ़ोन के डिफ़ॉल्ट डायलर में कॉल रिकॉर्डर है और प्री लोडेड है तो ऐसे में इनकमिंग ऑडियो स्ट्रीम के लिए एक्सेसिबिलिटी की ज़रूरत नहीं होगी, इसलिए गूगल की नई पॉलिसी का वायलेशन भी नहीं होगा। लेकिन अगर आपके mobile में ये फीचर्स पहले से मौजूद है या अभी भी आपके mobile में काम कर रहा है तो आपको कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन हाँ, जो नए मोबाइल्स आएंगे उन पर इसका असर ज़रूर देखने को मिलेगा। उनके कुछ नए ऐप्स गायब हो जाएंगे, जो अनपेड ऐप्स है वो गायब हो जाएंगे। इन शॉर्ट Call recording करना मुश्किल हो जाएगा।
हालाँकि प्राइवेसी को मद्देनज़र रखते हुए Call recording करने वाले थर्ड पार्टी ऐप्स पर शिकंजा कसा जा रहा है, क्योंकि third party call recording apps user की प्राइवेसी में बाधा डालते हैं। कई देशों में Call recording ही बैन है, इसलिए सभी कंपनियाँ इसे एंडोर्स नहीं करती है। अब यह देखना इंटरेस्टिंग होगा कि जिन स्मार्टफोन में नेटिव कॉल रिकॉर्डर दिए जाते हैं, क्या आने वाले समय में गूगल उन पर भी शिकंजा कसेगा या नहीं। आपको बता दें कि यह पहली बार नहीं है जब गूगल ने Call recording को बंद करने की कोशिश की है। इससे पहले एंड्रॉयड टेन के साथ गूगल ने अपने फ़ोन से Call recording का फीचर हटा दिया था। गूगल का कहना है कि यूजर्स की प्राइवेसी और सिक्योरिटी के लिहाज से फ़ोन में Call recording का होना ठीक नहीं है। हालाँकि सभी देशों में Call recording के लिए अलग अलग कानून है। गूगल के इस फैसले के बाद कई थर्ड पार्टी ऐप जैसे ट्रू कॉलर और ACR phone call record करने के लिए एक्सेसिबिलिटी एपीआई का इस्तेमाल करने लगे हैं। हालाँकि गूगल जल्द ही एक्सेसिबिलिटी एपीआई का इस्तेमाल भी Call रिकॉर्ड के लिए बंद करने की तैयारी कर रहा है। अब सवाल यह आता है कि आखिर Call रिकॉर्ड लोग करेंगे कैसे? गूगल के इस फैसले का मतलब यह नहीं है कि यूजर्स अब Call रिकॉर्ड नहीं कर पाएँगे। यदि आपके फ़ोन में Call recording की सुविधा है तो आप आराम से Call रिकॉर्ड कर सकेंगे, लेकिन किसी दूसरे ऐप के ज़रिए Call रिकॉर्ड नहीं कर पाएँगे। बता दें कि सैमसंग से लेकर वन प्लस, एक्सोमी जैसी तमाम कंपनियों के फ़ोन में इन बिल्ट कॉलिंग रिकॉर्डिंग की सुविधा मिलती है। सो, क्या आप भी कॉल रिकॉर्ड्स करते हैं? क्या आप पर भी कोई फ़र्क पड़ेगा? कमेंट सेक्शन में बताइए। सो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, अगर ये information आपको हेल्पफुल लगी है तो इसे आगे शेयर कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको ऐसी हेल्पफुल information मिलती रहेंगी। सो गाइज़ मिलते हैं जल्दी ही, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।